डियर फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो हमारा है Conditional formatting. इसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से कोई इंपॉर्टेंट जो वैल्यूज है उसको कलर के थ्रू, आइकन के थ्रू या फिर ग्राफ के थ्रू हम हाईलाइट कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना है, एक डेटा को सेलेक्ट करना होगा। मैंने क्या करा कि डेटा को सेलेक्ट करा जिसमें सेल्स प्राइस है और Conditional formatting पे आ गई हाईलाइट सेल रूल्स। इसमें क्या देखना है, ग्रेटर देन। अगर मैंने यहाँ पे वैल्यू दिया ग्रेटर देन 7000, तो जो ग्रेटर देन 7000 वैल्यूज है उन सभी को क्या करा है, हाईलाइट करके यहाँ पे दे दिया है। कौन से कलर से हाईलाइट करना है वो कलर आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। डिफरेंट टाइप के कलर्स हैं, कोई भी कलर सेलेक्ट कर लो, वो कलर यहाँ पे आ जाएगा। अगर नहीं चाहिए, इसको हटाना है, go to condition formatting and clear rule, clear rule from the entire sheet. Again मैंने सेम रेंज दिया सेल्स प्राइस का, अगेन आया हाईलाइट सेल रूल और यहाँ पे है लेस देन। लेस देन किससे मैंने दिया यहाँ पे लेस देन 4000, तो बिलो 4000 जो वैल्यू है उन सभी को क्या करा है, हाईलाइट करके दे दिया है। अगेन रिमूव करना है, go to condition formatting, clear rules and clear rule from the entire sheet. Now again what is the next here, मैंने डेटा सेलेक्ट करा, Conditional formatting पे आ गई। बिटवीन, बिटवीन मीन्स क्या होता है, बीच में, है ना। मैंने कोई वैल्यू लिखा है यहाँ पे 5000 टू 8000, उसके बीच में जितनी भी वैल्यू है उन सभी को क्या करा है, हाईलाइट करके दे दिया है। Go to conditional formatting and remove the colours. Next हमारा क्या है यहाँ पे हाईलाइट सेल रूल में इक्वल टू, मैंने यहाँ पे लिखा 5500, एग्जैक्टली सेम वैल्यू को क्या करेगा, हाईलाइट करके दे देगा। Go to conditional formatting and clear rule, clear rule from the entire sheet. Again मैंने सेल्स प्राइस को सेलेक्ट करा, Conditional formatting पे आए, highlight cell rules, text that contains, text that contains के लिए मैं, अ, पूरा डेटा सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। मैंने पूरा डेटा सेलेक्ट करा, Conditional formatting पे आ गए, देन हाईलाइट सेल रूल्स और यहाँ पे टेक्स्ट दैट कंटेन्स, टेक्स्ट क्या हो, वहाँ पे मैंने लिखा गौरव। जितने भी गौरव नेम्स है या कहीं भी कोई टेक्स्ट है उन सभी को क्या करा है, हाईलाइट करके दे दिया है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या है यहाँ पे Conditional formatting में, अगला है अ डेट अकरिंग। इसके लिए मैंने डेट वाला जो कॉलम है उसको सेलेक्ट कर लिया। आगे conditional formatting and go to highlight cell rules और डेट अकरिंग। यहाँ पे क्या आपको सेलेक्ट करना है, क्या रिक्वायरमेंट है, यहाँ पे मैंने सेलेक्ट करा लास्ट 7 डेज, लास्ट 7 डेज का जो डेटा है वो हाईलाइट करके दे दिया है।
लास्ट वीक, लास्ट वीक का डेटा दे दिया है यहाँ पे। टुमारो कौन सा डेट है वो डेट हाईलाइट करा। अगेन टुडे, आज का डेट वो दे दिया। इस तरीके से जो भी रिक्वायरमेंट है उस डेट को यहाँ से हाईलाइट कर सकते हैं। Go to condition formatting and clear rule from the entire sheet. Now what is next? Next here duplicate values. Again मैंने क्या करा, पूरे डेटा को सेलेक्ट करा जिसमें वैल्यूज था। अगेन मैंने सेलेक्ट करने के बाद Conditional formatting पे आ गए, डुप्लीकेट वैल्यूज, कोई भी वैल्यू जो डुप्लीकेट है, रिपीटेड है, उन सभी को क्या करा है, हाईलाइट करके दे दिया है। यहाँ पे आ गए क्लियर रूल और clear rule from the entire sheet को मैंने हटा दिया। नेक्स्ट ऑप्शन क्या हमारे पास, यहीं पे आ गए टॉप बॉटम रूल्स, यहाँ से यूज कर सकते हैं, जैसे टॉप टेन आइटम्स यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं, बाय डिफॉल्ट टेन ही आएगा, मैंने फाइव कर दिया। तो टॉप से जो फाइव वैल्यू है उन सभी को क्या कर रहा है, यहाँ से हाईलाइट करके दे रहा है। ओके करा मैंने, टॉप फाइव वैल्यू को क्या करा है वो हाईलाइट करके दे दिया है। Clear rule, clear rule from the entire sheet. Now what is next, bottom ten items. इसी तरीके से बॉटम से वैल्यू को चेक करना है, कितना वैल्यू आपको नीड है। मैंने दिया बॉटम थ्री या बॉटम फाइव, जो भी रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे वैल्यू इनपुट करेंगे। ओके करा मैंने, तो बॉटम फाइव वैल्यू को क्या करा, हाईलाइट करके दे दिया है। Now go to clear rule, clear rule from the entire sheet. Again यहाँ पे मैंने यूज करा डेटा बार्स। डेटा बार्स भी क्या शो कर रहा है, according to the sales price यहाँ पे ग्राफ दिखा रहा है। नहीं चाहिए, go to conditional formatting and clear rule from the entire sheet. Again मैंने सेम वैल्यू को सेलेक्ट करा, Conditional formatting पे आ गए, कलर स्केल, कलर स्केल मैंने यहाँ पे यूज कर लिया, कोई भी कलर स्केल आप यूज कर लो। एंड अभी समझ में नहीं आ रहा होगा कि कैसे ये यूज हुआ है। Go to sort and filter, smallest to largest में मैंने इसको अरेंज कर दिया। अब आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कि कलर कैसे जा रहा है, डार्क से लाइट होता जा रहा है और उसके अकॉर्डिंग कलर को फिल कर दिया है। Go to conditional formatting and remove it, entire sheet से हटा दिया। अगेन आइकन सेट, अगेन मैंने सेल्स प्राइस लिया, यहाँ पे आ गई और आइकन सेट्स, कौन सा आइकन लगाना है अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट मैंने ये शेप्स में दे दिया, red, green and yellow. Yellow means अच्छे मार्क्स हैं, रेड बहुत ही गंदे हैं और येलो एवरेज है। नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, अगेन इसको मैंने सेलेक्ट करा, यहीं पे आ गए और clear, clear rule from the entire sheet, हट गया वो। नेक्स्ट रूल का यूज करेंगे। रूल का कैसे यूज करना है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। मैंने डेटा को सेलेक्ट करा, ध्यान रखें कि हेडिंग को सेलेक्ट नहीं करना है और Conditional formatting में ही आना है। यहाँ पे एक ऑप्शन है न्यू रूल। अभी क्वेश्चन है आपके सामने कि highlight all sales person name of Gaurav, जितने भी गौरव नाम के पर्सन है ना सेल्स पर्सन, उन सभी को हाईलाइट करना है। तो आपको कहाँ पे जाना है, use a formula, click on here equal to sales price मैंने लिया, यहाँ से F4 press करना है जिससे कॉलम को फ्रीज रखना है और रो को अनफ्रीज करना है। And this value equal to किसको हाईलाइट करना है वो नेम कोटेशन के अंदर आप मेंशन करेंगे। यहाँ पे मैंने लिखा Gaurav, quotation close, go to format option and again जिस कलर से फिल करना है select the colour. Now okay okay. आप क्या देख पा रहे हैं, जितने भी गौरव नाम का सेल्स पर्सन है सभी को हाईलाइट करके दे दिया है। What is the second question here? Second question क्या कह रहा है आपके सामने, यहाँ पे highlight all sales greater than और इक्वल टू 5000। अगेन मैंने क्या करा, डेटा को सेलेक्ट करा, ध्यान रखें कि हेडिंग को सेलेक्ट ना करें, Conditional formatting पे आएँगे and new rule, go to use a formula option and now equal to sign और सेल्स वैल्यू लिया, इसको F4 से फ्रीज करना है, कॉलम फ्रीज रखना है, रो को अनफ्रीज करेंगे। This cell value is greater than और equal to how much, 5000। Go to format option, select the colour, जो भी कलर से हाईलाइट करना है वो कलर मैंने सेलेक्ट करा, then okay okay. आप क्या देख पा रहे हैं, जितने भी वैल्यू 5000 से अबव है या इक्वल है उन सभी को हाईलाइट करके दे दिया। मैंने यहाँ पे 5000 मेंशन करा, आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे 5000 को भी क्या करा, हाईलाइट करके दे दिया है। अगर ये हटाना है, go to conditional formatting, clear rule from the entire sheet, you can remove also. Next question क्या कह रहा है, highlight all sales with a product name Apple and sales person name Gaurav. इसके लिए क्या करेंगे, अगेन डेटा को सेलेक्ट करेंगे, ध्यान ये रखें तो हेडिंग को सेलेक्ट ना करें। Conditional formatting पे आएँगे, new rule and again use a formula. मैंने क्या कमांड दिया, इक्वल टू सेल्स पर्सन क्या होना चाहिए? Gaurav. Now select the sales person here and F4 से फ्रीज करा, किसको हाईलाइट करना है? गौरव को, कोटेशन क्लोज कॉमा। और ये भी कहा है कि प्रोडक्ट जो है वो एप्पल होना चाहिए। Select the product value here and column को फ्रीज रखा, स्क्वल टू में एप्पल, कोटेशन क्लोज। और इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो ये कि एक से ज्यादा कंडीशन अगर आप यूज करेंगे ना, वहां पे लगा देना है एंड का। और अगेन मैंने कर दिया एंड को close, go to format options, select the colour, इस कलर से हाईलाइट करनी है, ओके ओके। क्या देखा आपने, यहाँ पे दोनों मैच करना चाहिए, सेल्स पर्सन तो गौरव होना चाहिए एंड प्रोडक्ट एप्पल। उसके बेस पे क्या करा, इन सभी को हाईलाइट करके दे दिया है। नहीं चाहिए, go to conditional formatting, clear rule and clear rule from the entire sheet. इस तरीके से हमने क्या करा, Conditional formatting का यूज करा। अगेन यहाँ पे आगे अगर सपोज मान लो कि जो मैंने हाईलाइट करा है ना उसको टॉप में रखना है, फिल्टर करना है, क्या करेंगे, हेडिंग को सेलेक्ट करा and press control shift and L, और यहाँ पे प्रेस करने के बाद क्या करना है, हाईलाइट करना है, फिल्टर बाय कलर, और कौन सा कलर आपको चाहिए, मैंने इस कलर पे क्लिक कर दिया। आपने क्या देखा, जितने भी कलर हैं इस नाम का उन सभी को अलग करके दे दिया है। अगेन मैंने फिल्टर बाय कलर पे क्लिक करा, नो फिल करा, तो जिसमें कलर नहीं था उसको हाईलाइट करके यहाँ पे दे दिया है। Select all and okay, data पूरा कंप्लीटली आ गया है। इस तरीके से हम क्या करते हैं, Conditional formatting का यूज करते हैं, किस लिए, डेटा को हाईलाइट करने के लिए, ग्राफिकली देखने के लिए, या फिर कोई आइकन को सेट करते हैं as per requirement of your values.